दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपना WhatsApp status आपके Facebook story में share होने से कैसे रोके WhatsApp में एक नया feature आया है अगर आपने उसको enable किया होगा तो आप अपने WhatsApp में जब भी कोई status लगाते होंगे तो वो automatic आपके Facebook story में share हो जाता है तो अगर आप इसको बंद करना चाहते हैं आप चाहते कि automatic मेरा WhatsApp status Facebook story में ना लगे तो कैसे आप इसको रोकेंगे ये मैं आपको बताऊंगा 100% working trick है तो चली देखते हैं क्या काना होगा तो अभी मैं अपने WhatsApp app में हूँ और यहाँ पर देखें मैंने अभी एक status लगाया हुआ है अभी 2 मिनट हुआ इसको मैंने अभी status में लगाया है और ये मेरे Facebook story में भी automatic share हो गया है चली मैं आपको दिखा दिता हूँ तो अभी आप देख सकते हैं मैं अपने Facebook account में आ चुका हूँ और यहाँ पर ये जो मेरा WhatsApp status है वो automatic share हो गया है तो अगर आपके साथ भी ये problem हो रही है कि आपका WhatsApp status automatic आपके Facebook story में भी share हो जा रहा है तो इसको बंद करने के लिए क्या करना है आपको अपने WhatsApp app में आ जाना है WhatsApp में आने के बाद आपको उसी account में आना है जिस account में आपने ये setting किया है उसके बाद आपको क्या करना है उपर में देखिए 3 dot दिख रहा होगा इस पर click कीजे फिर यहाँ पर आपको एक option मिलेगा settings का इस पर click कर दीजे settings में आने के बाद यहाँ पर आपको एक option मिलेगा privacy का इस पर click कर दीजे privacy में आने के बाद यहाँ पर आपको एक option मिलेगा status का इस पर click कर दीजे status में आने के बाद यहाँ पर दीखे आपको नीचे में facebook का एक option दीखेगा तो अगर आपने अपना facebook account connect किया होगा तो आपका whatsapp का status आपके facebook story में share हो जायागा तो इसको बंद करने के लिए का करना है आपको यहाँ facebook पर click करना है जैसा facebook पर click करेंगे तो यहाँ पर दीखे लिखा हुआ आ रहा है always share to facebook story अगर आपका यह option enable है तो आप अपने whatsapp में जो कुछ भी status लगाएंगे वो automatic आपके facebook story में share हो जागा आपको कुछ करने की जरुवत ही नहीं पड़ेगी लेकिन अगर आप चाते कि नहीं automatic share ना हो तो आप इस option को बंद कर दीजे अब क्या होगा कि अब आप अपने whatsapp में जो भी status लगाएंगे वो automatic आपके facebook में share नहीं होगा जब आप click करेंगे तब ही वो share होगा अगर आप इसको यहां से पूरी तरीके से remove करना चाते हैं तो facebook पर click कीजे और यहां पर click कर दीजे disable status sharing to facebook फिर यहां disable पर click कर दीजे अब आपका जो facebook है वो आपके whatsapp से पूरी तरीके से disconnect हो जाएगा अब आप चाहेंगे भी तब ही आपका whatsapp status आपकी facebook story में share नहीं होगा इसके लिए क्या करना होगा आपको दोबारा से अपने facebook account को whatsapp से connect करना होगा तब ही जाकर आपका whatsapp status facebook में share होगा तो इस प्रकार से आप अपने whatsapp status को automatic facebook story में share होने से रोग सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो helpful लगा तो वीडियो को लाइक कीजेगा और अगर आपका कोई भी question है तो comment box में जरूर से पूछ लीजेगा